जब आपके हिर्दय में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन ये कह रहा है और आपको सुनना है बाबा आपको सिकारना है बाबा आपको मेरे मन की बात जानना है बाबा है बस हाथ में चंदन लगाया बेल पत्री का भाग इस तरह से पकड़कर शिवजी से अपने हिर जगां होती है आपको बताया है अशुक सुंदरी का जो स्थानों था इस शिवलिंग यहां अशुक सुंदरी वाली जगा पर जहां शिवलिंग है शिवलिंग की साइट पर पहले नंबर की पत्ति का मुख होना चाहिए बस उसको रख दीजिये और उस पर थोड़ी मेरे महादेव को दिल से कहकर आ जाईए अगली सुम्बार की अश्टमी या अगला प्रदोश या अगली शिवरात्री जवाती है मेरा महादेव आपकी मनों कामना का भाव पून करका यह शिवसत्र एक बात अपने जीवन में उतार कर रखियेगा सुम्बार की अश्टमी शिवरात्री या सुम्बा प्रदोश बन सके तुम्हारे पास में शिवालय हो या बेलपत्री का मरक्चु वहाँ दीप दान अवश्य करना चाहिए अब एक बात का समर्ण आपको रहे थोड़ा सा अगर किसी कामना के वश्य अगर हम दीप लगा रहे हैं या हमारे मन में कोई भावुद्पन है और हम बाबा से कहना चाहते हैं कि बाबा मेरा ये कारे है आप पून करिए लाए तो फिर शुमंदिर में भी लंबी बाती का दीप आप प्रदोश या सोंबर की अश्कमी या सोंबार या आप शिवरात्री को बाबा से निवेदन करकर लगा सकते हैं विशेश जब कोई एक बहुत बहुत बढ़ी बात हो और आपके कारे में कहीं अटकल हो रही हो तो एकी दीप में दो बात आप शिव और शक्ति लंबी बाती बनाई शिव और शक्ति के नाम से दो बाती एक सान एक दीप में भी लगा सकते हैं पर कब जब विशेश कोई आपका कारे हो और वो अटकरा विशेश कोई का और आप बाबा से प्रांथना कर रहे हो तो दो बाती का भी प्रयोग आप कर सकते ऐसे शिव शिव शंकर भगवान को धतूरा तब चड़ाना चाहिए उसका विशेश ज्यान रखें यह से शिवरक्त्री है प्रदोश है या पूंबार है या कोई विशेश आपका उस्तव है तो आप शिव जी को धतूरा चड़ा से या विशेश कोई बिमारी ऐसी लग गई ह या विशेश कोई तकलीफ ऐसी हो गई है जिसका निवारण नहीं हो रहा तो आप धतूरा चड़ा से जातूरा चड़ाने का विए क्रम है हल्दी में भिंगोकर धतूरा चड़ाया जाता है लच्छमी के लिए चंदन में भिंगोकर धतूरा चड़ाया जाता है आयू की व् तो अभीर में धतूरा जो डुबो कर चड़ाया जाता है अभीर को लगा कर चड़ाया जाता है वो रोग मुक्ति का है काई के लिए होता है रोग मुक्ति कि रोग कि में घतूरे का भी किस्मन होता है महाराज बहुत भारी रोग है बीमारी लग गई है डॉक्टर अपना काम कर रहे हैं घरका व्यक्ति बहुत बेमार हालत में पड़ा हुआ है तो बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे भी शिवलिंग का निर्मान करकर घतूरा समर्कित करा जाता है जिससे रोग से मुक्ति होती है उसमें ना तो हल्दी लगाई जाती है ना चंदन लगाया जाता है ना भीर लगाया जाता है केवल दतूरा के जिसके जीवन में हमेसा काटे ही मिलें बेटी बड़ी हुई तो घर में माईके में दुख देखा और माईके से गई सुस्राल में तो सुस्राल में दुख देखा सुस्राल में भी दुख देखने के बाद में भी पती को बहुत कुछ काम खुलवाया बहुत धंदे खुलवाया नोकरी लगवाई और वो पती बार-बार छोड़ करा गया बार-बार तकली भोग रहा है बार-बार कश्ट भोग फिर थोड़े दिन काम करता है फिर फिर बिपार में बढ़ता है फिर छूड़ जाता है फिर कोई दुकान खुल वई थोड़े दिन अच्छी चली फिर वापीस घर पर आकर वेड़ गया अर ठात उसके जीवन में वो शूलता चल रही है तो बाबा देवदी देव महादेव करते हैं ये तीन घड़ी तीन अपल तीन नक्षतर तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे समर्पित करता है उसके जीवन से में शूल हटा देता वो तीन दिन लिखें स्कंद पुराने माराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाईज्यों अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हों परिशान हो गए हों कष्ट में जीवन जी रहे हों बहुत दुखी हो गए हों उनके लिए यसकंद पुरान का चरित प्रफिर मिले ना मिले आप्रेम से सुनना आउसे पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुदभार की हो गुरुवार की हो, शुक्रवार की हो, शनिवार की हो, कोई विवार की हो, पर बेशाक महिने की प्रदोष, प्रदोष काल में, शाम का समय, सूरिय डूब रहा हो, बस दूबा ही हो, और उस समय पर सूरि के डूबन के तुरंत बाद, बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री न चड़ाते हुए बेल पत्री के भ्रक्ष के साथ काटे बावा के शिवलिंग पर समर्पित करें जाते हैं महाराध अपनी जिंदगी में अर्चनों को हटाने के लिए फिर आप जिस वेपार में उत्रें जिस नोकरी में उत्रें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी पर फोघ्र तर्फ दूतरा कि शिवरात्री के दिन मध्यान का समय कि ना मराज कि जो बढ़ी शिवरात्री होती है माग की बढ़ी शिवरात्री के अंतरगत Century मध्यान का समय दोपाहर के भीक 12 सी चाय पिर वो कोई भी दिन हो माराज शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेलपत्री के व्रप्च के समर्पित होते हैं मारे इसमें आप ये वाले जो काटे हैं जो शिवरातरी के दोपहर 12 वज़े वाले हैं अगर कोई मदिरा पीने वाला हो वैसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ती है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा आरवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का व्रक्ष है दुतिये शूल में वहां धारन करता है तरतिये शूल भी सराशूल जो वर्णन करा गया महराज भगवान स्रावन के महिने में स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुंबार पड़े जो भी पड़े स्रावन के महिने का जो दूसरा सुंबार होता है उस दूसरे सुंबार में रात्री के समय पर अर्थात शास्त्र अब घड़ी और पल का इस्मन करेंगे तो रातरी के बजेंगे दस से बारा बजे मारे दस से बारा के बीच में धतूरे के साथ बाबा कुछ शूल समर्पित होता है महाराज ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में आप पेट लिए गवर्मेंट एक्जाम के लिए बेट लिए नहीं हो रहा ये तीन बार मेरे शंकर को बेल पत्री के ब्रच के शूल समर्पित होते है उसका आनंद पाना और उससे अपने को सुप्राप्त करादा कि बाबा बोलेनाथ जी के नएना शुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्षा का पोधा है माता पारवती के नएना शुरू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोधा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वदी जिनकी बारा खाम प्रकटी है भगवान महेश के द्वारा वो महेश और उमा उमा और महेश का जो चरित्र है कि उमा और महेश का जब प्रागट हुआ उमा और महेश जब दोनों आनंद में विवहोर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से तप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी का पोधा तो एक बात द्यान रखिए, शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ, उसमें कोई शूल नहीं है, उसमें कोई काटे नहीं है, पारवती के द्वारा जो निर्मित हुआ, बेलपत्री का पोदा, उसमें काटे हैं, और पारवती के मिलन से भी जो अत्पन हुआ है शंकर के ने तो पार्वती जी इसकंद पुराण में प्रिश्न कर रही है भूले नाक जी से की प्रभू मुझे ये बताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं है पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है थोड़ा सा माता हूँ मेरी जीजी हो आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रसंग को सुनकर पर लग जाए पर आज कथा निकली है तो सुनने कि शिवजी जिस रुद्राच को उत्पन कर रहे हैं उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली है उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिल पत्र उसमें भी शूलता है तो भगवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे कुछ कहूं और कहने पर तुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए परवु मैं सुनने के लिए तैयार हूँ आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरी का जो सुभाव होता है उसके हिर्दे में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते है जेठानी ने यह कर दिया देवराणी ने यह कर दिया तुमारी मम्मी यह बोल दी तुमारे पापा ने यह कर दिया तुमारी बहनों ने यह कर दिया तुमारे भाई ने यह कर दिया तुमारे रिश्कजार ने यह बोल दिया यह नारी के लिए तर यह शूलता रहती है तो पारवती जी कि जितना तप आपने करा उतना तप मिने करा और जितनी साधना आपने करी उतनी साधना मिने करी और जितना अराधना दिल से आपने करी उतनी अराधना दिल से मिने करी फिर इसमें शूलता कहां से आगए भगवान शिव बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं अराध आराधना करने बेटता हूं तो मेरी दृष्टी में सम्मुक में कुछ नहीं होता है जब मैं आराधना करने बेटता हूं तो मेरी दृष्टी में मेरे सम्मुक में कुछ आही जाता है कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूलता भरी हुई है माहराज बताओ इतने सारे भगवान इकटे कर लिये मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पड़ रही है अब ये करना पड़ रहा है परिशाद लेने के लिए रसोई घर में गई भगवान का भूग लगाने के लिए तो उसमें भी शूलता आ गई इपते घंटों से मैं समान डोंडरी फिरीज में मिली नीरा में रखे गई थी बगवान जाने कहां चले गई बगवानों को वस्त्र पिना रही है तो उसूलता है अलमारी का ड्राच खोला इसमें मैंने समान रखा ता ना जने बगवान का शूलता आ गई और तात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बनी ऊई है और पारवती जब तुम भजन करो तपकरो साधना करो भक्ति करो उसमें शूलता नहीं होना चाहे पारवती जी ने कहा बोले ना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बेलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में पद्म पुरान इसकंद पुरान लिंग पुरान नरवदा पुरान और श्यू महा पुरान ये सारी पुराणे वर्णन करती है पारवती जी का खंड आनंद वर्चत कर रहा है वर्णन कर रहा है पारवती खंड वर्णन कर रहा है सती खंड वर्णन कर रहा है उमा सहीता वर्णन कर रही है